यह दस संकेत बताते हैं आपके घर में लक्ष्मी आने वाली है। एक, उल्लू को माता लक्ष्मी का वाहन माना जाता है। अगर आपको घर के आसपास अचानक से कहीं उल्लू दिखाई दे तो यह बहुत शुभ संकेत माना जाता है। यह इशारा करता है कि माँ लक्ष्मी जल्द ही आपके घर पधारने वाली हैं। दो, जिन घरों में साफ सफाई होती है उस घर में माता लक्ष्मी जरूर जाती है। अगर आपका घर हमेशा साफ रहता है तो आपके घर में माँ लक्ष्मी जरूर वास करेगी। तीन, यदि आपको सुबह उठते ही कोयल की मीठी आवाज सुनाई दे तो समझे कि आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा होने वाली है। चार, मान्यता है कि सुबह के समय कहीं जाते हुए अगर आपको कोई झाड़ू लगाता हुआ दिख जाए तो ये बहुत ही शुभ होता है। इसका मतलब है कि आप पर माँ लक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है। पाँच, सुबह उठने के बाद अगर आपको शंख की आवाज सुनाई दे तो ये एक शुभ संकेत होता है। छह, अगर आपको सपने में सांप का बिल दिखाई दे या फिर बिल में सांप दिखाई दे तो ये आकस्मिक धन प्राप्ति का संकेत होता है। ये सपना बताता है कि आप पर माँ लक्ष्मी की कृपा है। सात, घर के छज्जे या आंगन के पेड़ में चिड़िया, कबूतर या किसी पक्षी का घोंसला बनना भी शुभ संकेत है, लेकिन अगर आप किसी कारणवश उस पेड़ को कटवाते हैं तो यह आपके लिए अशुभ साबित हो सकता है। आठ, यदि आपकी दाईं हथेली पर लगातार खुजली हो रही है तो इसका साफ मतलब है कि आपके हाथ कोई मोटी रकम लगने वाली है। कर्ज या उधार में दिया रुपया पैसा भी आपको मिल सकता है। नौ, यदि आप किसी काम से बाहर निकलते हैं और रास्ते में आपको कहीं गन्ना दिख जाए तो ये पैसा आने का संकेत है। दस, घर से बाहर यदि आपको कोई कुत्ता मुंह में रोटी या शाकाहारी चीज दबाकर दौड़ता दिख जाए तो ये भी आपके अमीर होने का इशारा हो सकता है। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।